Hello guys, welcome to our YouTube channel पढ़ेगा तभी तो बढ़ेगा इंडिया में, जिसमें आज हम ईवीएस के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और ये टोटल थर्टी क्वेश्चंस हैं जो कि आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी बेनिफिशियल साबित हो सकते हैं। So watch the video till the end. शुरू करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन से। उस वैज्ञानिक का क्या नाम है जिसने सर्वप्रथम मच्छर के पेट के अंदर ताक झाँक की और ये सिद्ध किया कि मलेरिया मच्छर से फैलता है तथा इस अनुसंधान के लिए दिसंबर 1902 में चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया। जैसे कि आप देख सकते हैं चार ऑप्शन दिए हुए हैं। Option A Charles Darwin, option B Gregor Mendel, या ऑप्शन सी जॉर्ज मिस्ट्रल, या option D Ronald Ross. So the correct answer is Ronald Ross, यानी option D is the correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू, रजत ने अपने मित्र से कहा, मैं नहीं खेल सकता क्योंकि मुझे बुखार है। मैं कपकपी, बुखार, सिरदर्द और अंत में पसीना आने के चक्कर से गुजरता हूँ। रक्त की जांच के बाद डॉक्टर ने मुझे एक कड़वी दवाई दी। रजत किस रोग से पीड़ित हो सकता है? तो जैसा कि आपको ये बताया गया है इसमें कि रजत को इस तरह के कपकपी, बुखार, सिरदर्द और पसीना आने जैसे सिम्टम्स नज़र आ रहे हैं, तो उसको किस तरीके का, किस पीड़ा, किस रोग से वो पीड़ित हो सकता है? चार ऑप्शन दिए हैं। ऑप्शन ए मियादी बुखार, ऑप्शन बी अतिसार, ऑप्शन सी हैजा, option D malaria. So the correct answer is malaria, यानी रजत मलेरिया से पीड़ित हो सकता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री, अल बरूनी कौन था? ऑप्शन ए, वह एक कुतुबाशी सुल्तान था जिसने हमारे देश में लगभग चालीस वर्ष शासन किया। ऑप्शन बी, वह अफगानिस्तान का एक व्यापारी था जो हमारे देश में मेवों के बाजारों का अध्ययन करने आया था। ऑप्शन डी, वह उज्बेकिस्तान का यात्री था जिसने एक किताब लिखी जो हमारे देश के इतिहास के बारे में जानने में सहायक है। ऑप्शन डी, वह एक यात्री था जिसने भारत के लोगों की संस्कृति का अध्ययन करने के लिए कश्मीर से कन्याकुमारी तक की यात्रा की। So the correct answer is option C, वह उज्बेकिस्तान का यात्री था जिसने एक किताब लिखी जो हमारे देश के इतिहास के बारे में जानने में सहायक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर, रात में जागने वाले जानवर हर चीज़ को ऑप्शन ए हरा रंग में देख सकते हैं, ऑप्शन बी केवल काली और सफ़ेद ही देख सकते हैं, ऑप्शन सी केवल हरे रंग में देख सकते हैं या ऑप्शन डी केवल लाल रंग में देख सकते हैं। So the correct answer is option B, केवल काली और सफ़ेद ही देखते हैं। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव की तरफ। हाथियों के झुंड के बारे में सही कथनों का सही कथनों को चुनिए। Option A means option one, हाथियों का झुंड में केवल हथनियाँ और चौदह पंद्रह वर्ष के बच्चे ही रहते हैं। हाथियों के एक झुंड में किसी एक ही परिवार के सदस्य होते हैं। झुंड की सबसे बुजुर्ग हथनी ही पूरे झुंड की नेता होती है। या ऑप्शन फोर, एक झुंड में हथनियों और बच्चों की संख्या कितनी भी हो सकती है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं। Option A, option A one या टू, ये दोनों करेक्ट हो सकते हैं, या ऑप्शन बी वन और थ्री दोनों करेक्ट हो सकते हैं, या ऑप्शन सी टू और फोर दोनों करेक्ट हो सकते हैं, या ऑप्शन डी थ्री और फोर ये दोनों करेक्ट हो सकते हैं। So the correct answer is option B, यानी हथनियों के झुंड में केवल हथनियाँ और चौदह पंद्रह वर्ष के बच्चे ही रहते हैं। और पॉइंट थ्री, झुंड की सबसे बुजुर्ग हथनी ही पूरे झुंड की नेता होती है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स, पंखुड़ियों के अंदर फूल के बीच में कुछ पतली पाउडर जैसी रचनाएं दिखाई देती हैं जिन्हें कहते हैं। ऑप्शन ए परागकोश, ऑप्शन बी पराग, ऑप्शन सी मूलहकुर, ऑप्शन डी वर्तिकाग्र। So the correct answer is option B पराग। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन, यदि आप रेलगाड़ी द्वारा अहमदाबाद ब्रैकेट में गुजरात जाएं तो आपको रेलवे स्टेशन पर अधिकतर बेचने वाले खाने की कौन सी चीज़ें बेचते मिलेंगे? ऑप्शन ए ढोकला, चटनी, नींबू वाले चावल या छोले भटूरे तथा लस्सी। ऑप्शन सी इडली, चटनी तथा वड़ा चटनी। ऑप्शन डी पूड़ी, साग तथा ठंडा दूध।
So the correct answer is option A, क्योंकि ऑप्शन ए में जो खान पान की चीज़ें दे रखी हैं जैसे ढोकला, चटनी, नींबू वाले चावल, ये सारे खाने पीने की चीज़ें गुजरात से ही रिलेटेड हैं। तो जब गुजरात के स्टेशन पर आप जा रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि वहाँ पर इसी तरह की चीज़ें मिलेंगी खाने पीने की। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number sixty five, sixty eight, पक्षी अपनी गर्दन बहुत अधिक हिलाते हैं, इसका कारण है कि ऑप्शन ए उड़ सकते हैं, ऑप्शन बी पक्षियों की आँखों की पुतलियाँ घूम नहीं सकती, ऑप्शन सी पक्षियों की आँख छोटी होती है, ऑप्शन डी उनके कान पंखों से ढके होते हैं। So the correct answer is option B, पक्षी अपनी गर्दन बहुत अधिक इसलिए हिलाते हैं क्योंकि पक्षियों की आँखों की पुतलियाँ घूम नहीं सकती। ओके, बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 69, निदान के पश्चात कोई डॉक्टर रोगी से ये कहता है कि उसके खून में हीमोग्लोबिन की कमी है, तो उस रोगी को आयरन की कमी को पूरा करने के लिए क्या-क्या खाना चाहिए? ऑप्शन ए चावल, चीनी, आंवला, ऑप्शन बी हरी पत्तेदार सब्जियां, गेहूं, संतरा, या ऑप्शन सी गुड़, नींबू, मटर, या ऑप्शन डी आंवला, हरी पत्तेदार सब्जियां, गुड़। So the correct answer is option D, यानी रोगी को आयरन की कमी को पूरा करने के लिए आंवला, हरी पत्तेदार सब्जियां, गुड़ आदि जैसी चीज़ें खानी चाहिए। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 70 की तरफ। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन शिक्षण का प्रमुख उद्देश्य होना चाहिए। ऑप्शन ए विषय की आधारभूत संकल्पनाओं की आधारभूत समझ का विकास, ऑप्शन बी विषय के आधारभूत सिद्धांतों को स्मरण करना, ऑप्शन सी कक्षा कक्षीय अधिगम को विद्यालय के बाहर के जीवन से जोड़ना, ऑप्शन डी स्वतंत्र रूप से प्रयोग करने की कुशलता अर्जित करना। So the correct answer is option C, कक्षा कक्षीय अधिगम को विद्यालय के बाहर के जीवन से जोड़ना। तो option C is the correct answer. अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 71, निम्न में से कौन सा प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन की पाठ्यचर्या की आवश्यकता के अनुरूप नहीं है? ऑप्शन ए, उसे काम की दुनिया में प्रवेश के लिए शिक्षार्थियों को ज्ञान एवं कौशल के लेंस करना चाहिए, लेस करना चाहिए। ओके, ऑप्शन बी, उसे शिक्षार्थियों में पर्यावरण के सरोकार को उत्पन्न करना चाहिए। या ऑप्शन सी, उसे शिक्षार्थियों को उन पद्धतियों और प्रक्रियाओं को अर्जित करने में शामिल रखना चाहिए जो नए ज्ञान को उत्पन्न करने में आगे ले जाए। या ऑप्शन डी, उसे शिक्षार्थियों के मानसिक स्तर के अनुकूल होना चाहिए। So the correct answer is option A, उससे काम की दुनिया में प्रवेश के लिए शिक्षार्थियों को ज्ञान एवं कौशल से लैस करना चाहिए। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 72 की तरफ। NCERT की पाठ्य पुस्तकों में पर्यावरण अध्ययन को उच्च प्राथमिकता और स्थान दिया गया है। ऑप्शन ए, विषय की आधारभूत संकल्पनाओं की व्याख्या करने के लिए। ऑप्शन बी, चिंतन और विस्मय के लिए शिक्षार्थियों को अवसर उपलब्ध कराने के लिए। या ऑप्शन सी, तकनीकी शब्दावली की सटीक परिभाषाएँ उपलब्ध कराने के लिए। या ऑप्शन डी, अधिक संख्या में अभ्यास प्रश्नों को शामिल करने के लिए। So the correct answer is option B, चिंतन और विस्मय के लिए शिक्षार्थियों को अवसर उपलब्ध कराने के लिए। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 73, पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तकों में कविताओं और कहानियों को शामिल करने का निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य नहीं है? ऑप्शन ए, विषय में रुचि का विकास करना। ऑप्शन बी, नित्य और एक रस विषय वस्तु में बदलाव करना। ऑप्शन सी, शिक्षार्थियों को आनंद और मजा उपलब्ध कराना। या ऑप्शन डी, शिक्षार्थियों में काल्पनिक कल्पनाशीलता और सृजनात्मक योग्यता को बढ़ावा देना। तो the correct answer is option B, नित्य और एक रस विषय वस्तु में बदलाव करना। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 74 की तरफ। पर्यावरण अध्ययन की एक अच्छी पाठ्यचर्या को बच्चे के प्रति सही, जीवन के प्रति सही और विषय के प्रति सही होना चाहिए। पाठ्यचर्या की निम्न विशेषताओं में से कौन सी उपयुक्त आवश्यकता को पूरा नहीं करता?
ऑप्शन ए, यह भय एवं पूर्वग्रहों से मुक्त होने के मूल्य को बढ़ावा देती है। ऑप्शन बी, यह विषय को एक सामाजिक प्रक्रम के रूप में देखने के लिए शिक्षार्थियों हेतु आवश्यक है। ऑप्शन सी, ये शिक्षण अधिगम प्रक्रिया पर अधिक बल देती है। या ऑप्शन डी, ये शब्दावली और परिभाषाओं पर अधिक बल देती है। So the correct answer is option D, यानी ये शब्दावली और भाषाओं पर अधिक बल देती है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 75 की तरफ। नलिनी कक्षा नाली नलिनी कक्षा थर्ड के शिक्षार्थियों को जानवर हमारे साथी प्रकरण से परिचित कराना चाहती है। प्रकरण को और अधिक रोचक तरीके से प्रस्तुत करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति सर्वाधिक उपयुक्त होगी? ऑप्शन ए, विभिन्न जानवरों के चित्रों को प्रदर्शित करने वाले चार्ट वाले चार्ट का प्रयोग करना। ऑप्शन बी, विभिन्न जानवरों के चित्रों को श्याम पट्टा पर बनाना। या ऑप्शन सी, जानवरों तथा उनकी उपयोगिता पर आधारित फिल्म प्रदर्शित करना। या ऑप्शन डी, शिक्षार्थियों को पाठ्य पुस्तक में जानवरों के दिए गए चित्रों को देखने के लिए कहना। So the correct answer is option C, जानवरों तथा उनकी उपयोगिता पर आधारित फिल्म प्रदर्शित करना। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 76 की तरफ। कक्षा फिफ्थ की NCERT की पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में प्रत्येक पाठ के अंत में एक खंड को शामिल किया गया है। हम क्या समझते हैं? ये सुझाव दिया गया है कि इस खंड में शामिल प्रश्नों के उत्तर का सही या गलत के रूप में आकलन नहीं किया जाएगा। ये परिवर्तन इसलिए किया गया है क्योंकि ऑप्शन ए, इस स्तर पर बच्चे सही उत्तर नहीं लिख सकते। ऑप्शन बी, ये आकलन के शिक्षकों की सुविधा बढ़ाता है। ऑप्शन सी, ये जानने में शिक्षक की सहायता करता है कि बच्चे कैसे सीख रहे हैं। ऑप्शन डी, ये आकलन में विषय निष्ठता को कम करता है। So the correct answer is option C. Option C is the correct answer.
ये जानने में शिक्षक की सहायता करता है कि बच्चे कैसे सीख रहे हैं। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन की तरफ। प्रयोगशीलता खोजना, जांच पड़ताल करना और प्रश्न पूछना पर्यावरण अध्ययन के सक्रिय अधिगम के अनिवार्य तत्वों का निर्माण करते हैं। एक शिक्षक खाना जो हमें खाना चाहिए की संकल्पना के बारे में बताने के लिए निम्न गतिविधियों की व्यवस्था करता है। ऑप्शन ए, श्याम पट्टा पर उस प्रकार के सभी भोज्य पदार्थों का चित्र बनाता है। ऑप्शन बी, विभिन्न भोज्य पदार्थों के उदाहरण देते हैं, प्रत्येक में अनिवार्य तत्व बताता है। ऑप्शन सी, शिक्षार्थियों से कहता है कि सभी संभावित स्रोतों से संबंधित जानकारी एकत्र करें। ऑप्शन डी, प्रकरण पर एक वीडियो दिखाता है। उपयुक्त चार गतिविधियों में से कौन सी सक्रिय अधिगम को संतुष्ट करती है? So the correct answer is option C, यानी option C is the correct answer. शिक्षार्थियों से कहते कहता है कि सभी संभावित स्रोतों से संबंधित जानकारी एकत्र करें। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट की तरफ। कक्षा फोर्थ के शिक्षार्थियों को हवा सब जगह है प्रकरण पढ़ाते समय गीतिका निम्नलिखित गतिविधियों को करने की योजना बनाती है। ऑप्शन ए, शिक्षार्थियों को क्षेत्र भ्रमण पर ले जाना। ऑप्शन बी, विशिष्ट उदाहरणों से संकल्पना की व्याख्या। ऑप्शन सी, संकल्पना को समझने के लिए मल्टीमीडिया कैप्सूल का प्रयोग। ऑप्शन डी, प्रकरण से संबंधित प्रश्न पूछना। उपयुक्त प्रस्तावित गतिविधियों में से कौन सी प्रकरण को प्रभावशाली तरीके से पढ़ने के लिए सार्थक नहीं है? Okay, so the correct answer is option A, यानी शिक्षार्थियों को क्षेत्र भ्रमण पर ले जाना। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन की तरफ। पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तकों में विभिन्न प्रकरणों में एक खंड करके देखो को शामिल किया गया है, जिसका उद्देश्य है ऑप्शन ए, प्रत्येक हस्तपरख अनुभव उपलब्ध कराना। ऑप्शन बी, परीक्षा में निष्पाद को सुधारना। ऑप्शन सी, वैज्ञानिक शब्दावली को परिभाषाएं सिखाना। ऑप्शन डी, घर में शिक्षार्थियों को व्यस्त रखना। So the correct answer is option A, प्रत्येक हस्तपरक अनुभव उपलब्ध कराना, यानी option A is the correct answer. बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 80 की तरफ। पर्यावरण अध्ययन में एक अच्छे दत्ता कार्य का मुख्य लक्ष्य होना चाहिए। ऑप्शन ए, प्रभावी अधिगम के लिए पाठ की दोहराई। ऑप्शन बी, समय का बेहतर उपयोग सुनिश्चित करना। ऑप्शन सी, शिक्षार्थियों को अनुसन-, अनुशासन में बनाए रखना। या ऑप्शन डी, अधिगम विस्तार के अवसर उपलब्ध कराना। So the correct answer is option D, अधिगम विस्तार के अवसर उपलब्ध कराना। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 81 की तरफ। पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक के रूप में चिड़ियाघर के भ्रमण का आयोजन करने का मुख्य उद्देश्य होना चाहिए। ऑप्शन ए, शिक्षार्थियों को आनंद और मजा उपलब्ध कराना। ऑप्शन बी, नित्य शिक्षण कार्यक्रम की एक रास्ता को बदलना। ऑप्शन सी, शिक्षार्थियों को सक्रिय अधिगम अनुभव उपलब्ध कराना। या ऑप्शन डी, शिक्षा की गुणवत्ता के बारे में अभिभावकों को संतुष्ट कराना। तो the correct answer is option C, यानी शिक्षार्थियों को सक्रिय अधिगम अनुभव उपलब्ध कराना। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 82 की तरफ। सामाजिक विज्ञान के संदर्भ में पर्यावरण अध्ययन पढ़ने का निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य नहीं है? ऑप्शन ए, इसमें इसे शिक्षार्थियों को विद्यमान विचारों और अभ्यासों पर प्रश्न करने का योग बनना चाहिए, बनाना चाहिए। ऑप्शन बी, इसे बच्चों को समाज के लिए, समाज के एक जिम्मेदार सदस्य के रूप में बढ़ने का योग्य बनाना चाहिए। ऑप्शन सी, इसे बच्चों को सांस्कृतिक अभ्यासों में विविधता का सम्मान करने योग्य बनाना चाहिए। या ऑप्शन डी, इसे बच्चों को मुख्य शब्दावली की सही परिभाषा याद कराने योग्य बनाना चाहिए। So the correct answer is option D, इसे बच्चों को मुख्य शब्दावली की सही परिभाषा याद कराने योग्य बनाना चाहिए। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 83 की तरफ। इस पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में गरीबी, निरक्षरता और वर्ग असमानता जैसे सामाजिक मुद्दों पर बल देना चाहती है। निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम अनुभव इस उद्देश्य की प्राप्ति में अधिक प्रभावी होगा? ऑप्शन ए, संबंधित मुद्दों पर विशेष व्याख्यानों का आयोजन करना। ऑप्शन बी, शिक्षार्थियों को संबंधित सामाजिक मुद्दों पर चार्ट तैयार करने के लिए कहना है। या ऑप्शन सी, शिक्षार्थियों को संबंधित जानकारी एकत्रित करने और उनका विश्लेषण करने के लिए सामूहिक परियोजना लेने के लिए कहना। ऑप्शन डी, शिक्षार्थियों को संबंधित मुद्दों पर स्लोगन लिखने के लिए कहना। So the correct answer is option C. Option C is the correct answer. शिक्षार्थियों को संबंधित जानकारी एकत्र करने और उनका विश्लेषण करने के लिए सामूहिक परियोजना लेने के लिए कहना। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 84 की तरफ। प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन में संरचनात्मक आकलन को शामिल नहीं करता है, यानी ऑप्शन ए, शिक्षार्थियों के अधिगम रिक्तियों की पहचान। ऑप्शन बी, शिक्षण को शिक्षण में कमियों की पहचान। ऑप्शन सी, शिक्षार्थियों के सीखने को बढ़ाने। ऑप्शन डी, शिक्षार्थियों की ग्रेडिंग और ranking. So the correct answer is option D, शिक्षार्थियों की ग्रेडिंग और ranking. Option D is the correct answer. अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 85 की तरफ। नीचे लोगों के कुछ क्रियाकलाप दिए गए हैं। ऑप्शन वन, खानों का उत्खनन खुदाई। ऑप्शन टू, बांधों का निर्माण बांधों का निर्माण। ऑप्शन थ्री, बाजार में बेचने के लिए पत्तियों एवं जड़ी बूटियाँ बूटी इकट्ठी करना। ऑप्शन फोर, बांस के टोकरी बुनना। ऑप्शन फाइव, गिरे हुए पत्तों के से पत्तल बनाना। इनमें से ये क्रियाकलाप कौन से हैं जो जंगलों के गायब होने के लिए जिम्मेदार हैं? ऑप्शन ए केवल वन, या ऑप्शन बी वन और टू बोथ, या ऑप्शन सी वन टू थ्री, या option D two three four and five. So the correct answer is B, means one and two both is correct answer. Option B is the correct answer, यानी बांधों का निर्माण एंड खानों का उत्खनन जो जंगलों के गायब होने के लिए जिम्मेदार हैं। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 86 की तरफ।
कांसे के बारे में सही कथन चुनिए। ऑप्शन वन, कांसा लोहे, चांदी तथा स्वर्ण की भांति एक तत्व है। ऑप्शन टू, कांसे का, कांसे को तांबा तथा टीन से पिघलाकर तैयार किया जाता है। ऑप्शन थ्री, कांसा अत्यंत मजबूत होता है और इससे तोप और मूर्ति बुत बनाई जाती है। ऑप्शन फोर, कांसे के बर्तन एल्युमिनियम के बर्तन की तुलना में हल्के और अधिक मजबूत होते हैं। फोर ऑप्शंस दिए हुए हैं। Option A two and three, option B three and four, option C four and one, option D one and three. So the correct answer is option A, means two and three. कांसे को तांबा तथा टीन में पिघलाकर तैयार किया जाता है। एंड थ्री, कांसा अत्यंत मजबूत होता है और इससे तोप तथा मूर्ति बुत बनाई जाती है। तो the correct answer is option A. बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एटी सेवन की तरफ। गांधी धाम यानी गुजरात का रहने वाला कोई व्यक्ति पहले भोपाल मध्य प्रदेश और फिर हैदराबाद आंध्र प्रदेश जाना चाहता है, उसके सफ़र यात्रा की दिशाएं क्या होंगी? ऑप्शन ए, पहले पूर्व दिशा में और फिर दक्षिण दिशा में। ऑप्शन बी, पहले पश्चिम दिशा में और फिर दक्षिण दिशा में। ऑप्शन सी, पहले दक्षिण दिशा में और फिर पश्चिम दिशा में। ऑप्शन डी, पहले दक्षिण दिशा में और फिर पूर्व दिशा में। So the correct answer is option A, पहले पूर्व दिशा में और फिर दक्षिण दिशा में। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 88 की तरफ। किसी शहर के मानचित्र पर यह लिखा था scale one centimetre equal one hundred ten metre. यदि मानचित्र पर किन्हीं दो स्थानों के बीच की दूरी 15 सेंटीमीटर है तो उनके तो उन स्थान उन तो उन दोनों स्थानों के बीच की वास्तविक दूरी है। ऑप्शन ए एक हज़ार एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, ऑप्शन बी ग्यारह सौ मीटर, ऑप्शन सी पंद्रह सौ मीटर या option D one point sixty five kilometre. So the correct answer is option D मीन्स 1.65 किलोमीटर। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 89, माउंट एवरेस्ट का एक भाग ऑप्शन ए भारत का, ऑप्शन बी तिब्बत का, ऑप्शन सी नेपाल का, ऑप्शन डी म्यांमार का। So the correct answer is option C Nepal का। ओके, अब बढ़ते हैं इस वीडियो के लास्ट क्वेश्चन की तरफ, last but not the least. Okay, so question number 90, नीचे दिए गए कर्तव्य उत्तरदायित्वों का अध्ययन कीजिए। पॉइंट वन, अन्य लोगों का सामान उठाने में मदद करना। पॉइंट टू, पूरे ग्रुप में आगे चलना ताकि ग्रुप पीछे पीछे चले। ऑप्शन, ऑप्शन पॉइंट थ्री, जो चल ना पाए उसे रुकने के लिए कहना। पॉइंट फोर, साथी के बीमार होने पर उसका ध्यान रखना और सबके लिए खाने पीने का इंतज़ाम करना। पॉइंट फाइव, रुकने और आराम करने के लिए अच्छी जगह ढूंढना। माउंटेनियरिंग में ग्रुप लीडर की जिम्मेदारियों का उपरोक्त में से चयन कीजिए। चार ऑप्शंस दिए हुए हैं। Option A 1, 2 and 3, option B 2, 3 and 4, option C 3, 4 and 5, option D 1, 4 and 5। So guys, ये क्वेश्चन आपके लिए एज अ होमवर्क है। आप मुझे इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइएगा। ओके, सो आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, एंड जब तक के लिए बाय। एंड अगर आपने हमारी वीडियो अभी तक सब्सक्राइब नहीं की है तो हमारी वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें and yes, don't forget to comment.